वो आइतिहासी छनाने वाला है जब हमारे भगवान राम अपने भव्य मंदिर में विराजने जा रहे हैं हम सबने आराध्य के दर्शन तेंट में करने की तसंकों पुरानी पीडा अब दूर होने जा रही है राम मंदिर में प्रान प्रतिष्ठा से पहले कुछ संतों के मारदर्शन में मैं अपने यम नियमों में वस्त हूं और उसका मैं वड़ी कठोरता से पालन भी करता हूं और आप सब के आशिरवाद से इन क्यारा दिनों में वह साधना कर पाऊं ताकि मेरी कोई कमी नह रह जाए और इस पवीत्र कारे को करने का मुझे जो आउसर मिला है साक्षी भाव से आपके आर्शिरवाद से भाँ जाऊंगा साथ यह भी संयोग है कि इसकी शुरुवाद मेरे इस अनुस्ठान की शुरुवाद महाराश्ट्र के नासिक से पंचवटी की भूमी से हुई राम भक्ति से भरे इस वातावर्ण में आज महाराश्ट के एक लाग से जादा परिवारों का दिर्फ प्रवेश हो रहा है अब बताइए मेरी खुशियां अनेक गुना बढ़ जाएगी और नहीं बढ़ जाएगी आपकी भी बढ़ जाएगी नहीं बढ़ जाएगी मुझे बहुत खुशी है कि महाराश्ट के एक लाग से अधिक गरी परिवार भी 25 जनवरी को अपने पक्के घर में शाम को राम जोती प्रजवलित करेंगे करेंगे ना सब लोग राम जोती प्रजवलित करेंगे शाम को करेंगे पूरे हिंदुस्तान में करोगे अगर राम के नाम पर अपने मोबाहिल का फ्लेश चालू कीजिए और राम जोती का संकल पर लीजिए आप सब के मोबाहिल के फ्लेश चालू कीजिए सब के जिसके हाथ में मोबाइल पून है वो वादूर भी लोग है मैंने तो सोचा नहीं था यह फ्लैस लाइट होने के बाद दिखने लगा इतनी भारी फीड है जड़ा हाथ उपर करके बताईए 22 तारीक शाम को राम जोती प्रकटाएंगे